अगर आप पहले से ही अपनी छुट्टियां प्लान करना पसंद करते हैं तो निस्संदेह दो हज़ार बीस आपके लिए बहुत उत्साहपूर्वक होने वाला है। साल दो हज़ार बीस में आपको दस लॉन्ग वीकेंड्स मिलेंगे और उन छुट्टियों का मैक्सिमम लाभ उठाने की जानकारी आपको इस video में मिलेगी। साल दो हज़ार बीस में इन दस लॉन्ग वीकेंड्स में आप हर वो जगह घूम सकते हैं जो आप भारत में घूमना चाहते हैं। हमारे पास आपके लिए समुद्र किनारे सनसेट देखने से लेकर बर्फीले पहाड़ों तक की योजना है। दोस्तों, ये रही उन छुट्टियों के साथ घूमने वाली जगहों की लिस्ट। बात दो हज़ार बीस के पहले महीने जनवरी की करी जाए तो आप अपनी स्क्रीन पर जनवरी दो हज़ार बीस का कैलेंडर देख सकते हैं। ग्यारह और बारह जनवरी सैटरडे संडे है और तेरह जनवरी लोहड़ी है। ये तीन दिन की छुट्टी मिलाकर आप अपनी ट्रिप प्लान कर सकते हैं। अगर आपको ठंड के मौसम में घूमना पसंद है तो आप जनवरी के इस लॉन्ग वीकेंड पर शिमला या नैनीताल की ट्रिप प्लान कर सकते हैं और स्नोफॉल का भी आनंद ले सकते हैं। आप चाहें तो प्रयागराज जाकर मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर स्नान भी कर सकते हैं। फरवरी में आप इक्कीस तारीख की महाशिवरात्रि की छुट्टी बाईस और तेईस के सैटरडे और संडे के साथ जोड़कर एक लंबी वीकेंड ट्रिप प्लान कर सकते हैं। महाशिवरात्रि में आप चाहें तो अपनी फैमिली के साथ उज्जैन में महाकाल के दर्शन करने जा सकते हैं। इसके अलावा वाराणसी के काशी विश्वनाथ मंदिर, संकट मोचन मंदिर में दर्शन हेतु भी जाया जा सकता है। आप चाहें तो मकलोडगंज का रुख भी कर सकते हैं। यहाँ बड़ी धूमधाम से फरवरी में तिब्बतन न्यू ईयर मनाया जाता है। दो हज़ार बीस में अगर आप अपनी होली को कुछ अलग तरीके से मनाना चाहते हैं तो मार्च में नौ तारीख की छुट्टी लेकर दस की होली की छुट्टी के साथ कंबाइन करें और सात से दस तारीख तक का लॉन्ग वेकेशन प्लान करें। आप चाहें तो भगवान कृष्ण की नगरी वृंदावन जा सकते हैं। वृंदावन और बरसाना की विश्व प्रसिद्ध लठमार होली देख सकते हैं। अप्रैल का महीना घूमने के शौकीन लोगों के लिए खुशियों से भरा हुआ होगा, क्योंकि इस मंथ में एक नहीं बल्कि दो लॉन्ग वीकेंड्स हैं। अगर आप सिर्फ तीन तारीख की छुट्टी अप्रूव करवा लें तो दो तारीख को रामनवमी और छह तारीख की महावीर जयंती की छुट्टी मिलाकर आप पाँच दिन की ट्रिप प्लान कर सकते हैं। इसके अलावा दस तारीख को गुड फ्राइडे है और ग्यारह और बारह को सैटरडे संडे, इसलिए ये हो गया इस महीने का दूसरा लॉन्ग वीकेंड। क्योंकि अप्रैल में छुट्टियां लंबी हैं तो आपके पास घूमने के कई ऑप्शंस हैं, जैसे आप माँ वैष्णो देवी के दरबार कटरा जा सकते हैं। आप चाहें तो राजस्थान की राजधानी पिंक सिटी जयपुर में परिवार के साथ एक यादगार वक्त बिता सकते हैं। पच्चीस मई मंडे को ईद उल फितर है। आप चाहो तो तेईस चौबीस के सैटरडे संडे से मिलाकर किसी नज़दीकी हिल स्टेशन की ट्रिप प्लान कर सकते हो। मध्य प्रदेश में स्थित खूबसूरत हिल स्टेशन Pachmarhi एक बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है। मनाली या ऊटी भी जाया जा सकता है।
बात अगर अगस्त मंथ की करें तो ग्यारह अगस्त को जन्माष्टमी की छुट्टी के साथ अगर दस अगस्त की लीव ले ली जाए तो आठ अगस्त से ग्यारह अगस्त की लंबी छुट्टी बन सकती है। अगस्त में भारत में घूमने के प्रमुख स्थानों की बात करें तो वैली ऑफ फ्लावर्स उत्तराखंड एक बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा। इसके अलावा लद्दाख घूमने का मेन सीजन अगस्त ही होता है, इसलिए आप चाहें तो लद्दाख की ट्रिप भी प्लान कर सकते हैं। दो अक्टूबर को गांधी जयंती होने के कारण दो अक्टूबर से चार अक्टूबर तक तीन दिन का वीकेंड पड़ रहा है। इस महीने में आप चाहें तो ताजमहल को देखने आगरा जा सकते हैं। इसके अलावा राजस्थान का फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन उदयपुर भी टूरिस्ट के मनपसंद जगहों में से एक है। तेरह नवंबर की छोटी दिवाली की छुट्टी होने से तेरह, चौदह, पंद्रह का एक वीकेंड बन गया है। अगर आप आने वाले साल में दिवाली कुछ अलग तरीके से घर से दूर मनाना चाहते हैं तो आप महाराष्ट्र में मौजूद खूबसूरत अलीबाग जा सकते हैं। इसके अलावा पुष्कर, जो कि राजस्थान में है और यंगस्टर्स की पसंद बन गया है, एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। अगर बात करें दो हज़ार बीस के आखिरी महीने दिसंबर की, तो पच्चीस दिसंबर फ्राइडे है और छब्बीस और सत्ताईस वीकेंड, तो ये बन जाएगी आपकी तीन दिन की छुट्टी। दिसंबर मंथ में घूमने जाने का सवाल हो तो सबसे पहला जवाब तो गोवा ही होगा। क्रिसमस और न्यू ईयर में गोवा की बात ही क्या। नॉर्थ इंडिया में कसोल, जो कि हिमाचल प्रदेश में है, एक बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा।